कापी अच्छी कॉलिटी की चीज है ये ब्राइडल सारी ये पूरा लहंगा कॉंसेप्ट इसके अंदर बैडिंग कलेक्शन ये सिंपल है पूरी हवी चीज है कितना प्यार बॉक्स है और इसमें ये सारी ये सारी ये सारी ये जर्कन ये लेज बॉर्डर और ये सर यह पर आपको फिनिशिंग नजर आ रही है ये जो है ना मोत्यों की फिनिशिंग पूरी सारी के अंतर है शिरोस की ये जर्कन ये एम्रोइटरी मुल्टिवर्ग बिल्कुल रासों के उपर आपको चुहा जरी जरी जिसको कहते हैं ये विचितरा बेस के उपर मतलब कलर चार्ट जितने आप चाहें उतने आपको मिल ज सब्सक्राइब कर चाहते हैं तो अगर आप इन्वेस्मेंट करना चाहते हैं तो ब्राइडल चीजों में प्राइडल ब्राइडल सारी है इस प्राइडल लहा रहती है तो आपके वीडियो में देखेंगे हमारे आपर जो जो कलेक्शन है ब्राइडल सारी का वह खास करके ऐसी चीज जिसकी रहती है हावी मारजिनेबल रहती है तो आपके लिए फाइदे मन दिये है जो चीज आपको अच्री मारजिन दे और कस्टमर में हावी डिमांड रहे वो चीज आप मेंटेन करें बिल्कुल जी बिल्कुल आप देख सकते दोस्तों यह सब साडिया आपको प्रॉपर ऐसी पैकिंग में मिलने वाले कैटलोग की रेंज देख सकते हैं कैटलोग की साडिया ऐसे जाएगी मतलब आप यहां से साडियों के बारे में अगर डील करना चाहते हैं साडियों का बिजनस सोच रहे हैं कोई भी कपड़ा रिलेटेड आपको चीज चाहिए भले वह अस्तर हो फॉल हो पैट सब्सक्राइब करना चाहिए तो मिनिममम पर्चीज वगर का अपने क्या रखा मैं मिनिममम पर्चीसिंग आपको जो करनी होगी वह पचास किलो का पार्सल बन सके उतनी करनी है ताकि ट्रांसपोर्ट कंपनी से हम भीज सके और आपको वह सस्ते दाम में पड़े बिल्कुल तो मैं आज की वीडियो जासे ब्राइडल दिखाएंगा तो बॉक्स पैकिंग में कुछ ऐसा रहेगा ना ब्राइडल ब्राइडल सारी अब इसमें अलग अलग हमने जो है विराइटी में करके रखी है बहुत हैवी सिंपल एलिगेंटी जैसी चाहिए हो विद दुपत्ट इंपॉर्ट फाबरिक के ऊपर जितनी आपको चाहिए वो सभी मिल रही है लास्पेज के ऊपर यह देखे आपको टोटल नंबरों पीस पता चल जाते है यह एक सेट की चीज है बाकि इस तरफ एक और मास्टरपीस हमारे पास है यह देखिए वेडिंग कलेक्शन और यह ज पर देखेंगी यह जो है दुपता का पाटन है जो साड़ी आपको यह दिख रही है वही इसका अंदर होगी क्योंकि जब हम इसको मैनिफेक्ट्रिंग करते उसके बाद इसका प्रपर फोटो शूट होता है यह यहां पर लगा जाता है और सांपल यह तो मैं जैसे वर्की स वर्क साडिया हमारे हाँ पर शुरू होती है वन सिक्स्टी फाइब रुपीज से बिलको जी आप देख सकते दोस्तों यह पूरा गुदाम सेक्शन होने वाला यहां माल की कमीनी होने वाली है जहां तक आपकी नजरे जारी होगी बस आपको सेक्शन में दिखेंगा देख स वाला सेक्शन है यह प्रोपर आप देख सेते हैं जैसे मिन आपको वड़ा ले साडिया यह ऑन इस तरह की साडिया लेकरा में होती है ठीक है आगे आगे है अवा इख दिखा देता हो थाकि आप आपको अगि आपको आइडिया लग जाए तो मैं ज्या देरी निकरेंगे अ पूरा लहंगा कॉंसेट इसके अंदर मतलब यह देखें कि इसको आज लहंगा कर सकते हैं प्रॉपर सारी कुछ इस तरह से लिख जागे यह देखिए इसको राउंड करके पैनेंगे सो टोटली अप्टू ब्राइट क्यों को यह जिस कैसे बार करनी है बाकी है यह मास्टर प अब यह हमारे दुलहन का है जो यह दुलहन बॉक्स रडे कर जाएगी अगर आपको सारीयों का एक्जागली लुक देखना है तो मेरी अपसे रिक्वेस्टर डारेक्ट स्क्रीन पर यह नंबर्स पर कॉल कीजेगा यह देखिए यह पूरा ब्राइडल कॉंसेप्ट है यह ह पूरा मतलब हैंडवर्क से पूरी साड़ी बनाई जाती है बिलकुल जी मैं तो यह साड़ी भी हमने देख ली अब बॉक्स में कैटेगीरी कर लेते हैं यह देखिए बैडिंग कलेक्शन यह सिंपल है पूरी हवी चीज है सिंपल हवी हर तरह का काम इस पर बॉक्स यह तर इसलिए अगर आपको बिजनस करना है और ऐसी खुबसूरत सी साड़ी अपने पास रखने है तो स्क्रीन पर नंबर है वहाँ कॉल किजेगा वहाँ से आप अनलाइन फर्चेसिंग कर सकते हैं साडिया देख लेते हैं सबसे पहले जो साड़ी हम यह पर देखेंगे यह काफी सांदार क्रेशन एक तम सिंपल सोबर अट्राक्टिव साड़ी है और काम देखे सर इसके ओपर पेच वर्क किया गया है तौन को सब्सक्राइब तेन बॉर्ड़ जालएं जो इस में निकिते साड़ी हमर्य जो स्टार्टिवर्क वाली होती है यह सब अगली स्प्राइशन भी डेख लेते हैं बहुत मास्टरपीस है सर यह बहुत ही अच्छी कॉलिटी की साडिया है और यह सब अपना जॉर्जेट शाडगराम के उपर से आपको काम दिख रहा है और काफी प्रॉपर अच्छी साडिया हो जाते है यह सब प्रॉपर पैकिं है और यह देखिए अज मेरा फैशन का लोग यह सब्सक्राइब आपको ऐसे हावी वर्क चाहिए शिरोशकी हो एम्रोइटरी हो गोडिंग जर्कन सारे तरह की चीजे मिल जाएंगे जैसे यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह इंप्र्टेट फाब्री के ऊपर है यह हम देखिए ने पर ओपन करने के बाद इसक यह देखिए यह है यह खुबसूरत मास्टर पीस यह देखिए इसके बॉर्डर क्रॉस बॉर्डर में जा रहा है मैं वह साड़ी को गड़ी तो घड़ी दिखाएंगे कि इतना चलू का घड़ी में दिखाएंगा मैं एक बर प्रॉपर इसका फोल्ड कर लेती हूं ताकि आ दो आएंगे जरी को अरहने के दो इसके यह उसके इसाय चाहुता जाएंगे तो चाहिए तक दिखाएंगे मैं आटा क मतलब आप यह दो युzd वेस्टैस जलना और यह बदो तक पेकिंग चलते रहती हैं और यह पूरा सेक्शन यहां यहां आते हैं इस तरफी सॉक्शन म तक यह नहीं पर नहीं पर देखें पर अपर इस साडी के आ रहा है यह यह लो कलर के उपर यह जो का फी अट्राक्टिव जो पर चलिए थोड़ा सिक्वेंस दिखाएंगा मैं ताकि आइडिया लगे घड़ी में एक चीजिए का निखार दिखता है साडी क्या वर्क है और सिर इसमें वाइट सिक्वेंस आप देखेंगे तो यह वाइट सिक्वेंस है जो एक चमकेगी तो सही एक शिमरी लुक देगी लेकिन यह बहुत ज्यादा ओवर्वेल्विं नहीं लगेगी बिल्कुल जब लाइट अगर इस पर पड़ेगा यह तब ही प्रिंट की साड़ी अपने पास 99 से स्टाड़ जाती है नॉर्मल साड़ी 45 से स्टाड़ जाती है जो अपना बिल्कुल जी ठीक है अभी क्या एक और गड़ी तो गड़ी में आपको दिखाता हूं बहुत अची साड़ी यह देखें यह वी शांदार होने और यह एक दम कु है यह मल्टी वर्क है यह जरकन है यह लेस बॉडर और यह सर यह पर आपको फिनिशिंग नजर आ रही है तो यह जो है ना मोत्यों की फिनिशिंग पूरी साड़ी के अंतर है बिल्कुल जी और हर एक साड़ी में टैग लेबल सब कुछ रहेगा आपको प्रॉपर आपको र सब्सक्राइब के लिए यह बहुत अट्रैक्टिव चीज है सोबर भी है और एक शादियों की सीजन में इसी तरह की चीजों की डिमार्ट रहती है अ कलर चार्ट रैड चाहिए रैड मिल जाएगा डार्क लाइट इंग्लिश कलर हर तरह की अवीलेबल है साथी में एक दो अबर चुहा जरी जरी जिसको कहते हैं यह विचितरा बेस के उपर मतलब कलर चार्ट जितने आप चाहे उतने आपको मिल जाएंगे यह नट के उपर रासो के डिफरेंट कलर यहां पर इसी तरह से सेट वाइस चीजे मिल ज़ही है एक शेट में सभी कलर्स अलग है सभी के अबर जो काम है डिपेंड करता है क्या तो कि आपको पर सेम है अग है वह राइटी जाए है सब में बार बैक से बिखाना चाहते हैं यह जो पुरी साडियों की दिवार बनाई है यह देखे हैं वाइल्ड कालेक्शन है हमारे हां वन मिनट साडिय के हावी दिमांड है यह य अबर अबर बैट है और बलाउस से बढ़ा हुआ है यह ज़िसके साड़े है और बलाउस से बहुत है बहुत साड़ी नहीं पुर्ड लेक्शन हमारे यहां है हुँए है द्रेस मोटेरियल है बच्चों के कपड़ों से लेकर मैंसबर लेक और में सब इस चीज़ अबेल है तो मेरी रिक्वेस्ट है, हमारे लिए सबकुछ एक वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं होता है इसलिए आपको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए डारेक्ट अज मेरा फैशन की नंबर्स पर कॉंटाक कीजिएगा बिल्कु जी, थैंक्यू मैम